जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों अभी अभी बहुत बड़ी खबर आई है बोर्ड परीक्षा 2023 को लेकर। तो दोस्तों वो क्या है खबर और कैसा है वो पूरा हम समझते हैं। तो बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए 10वीं और 12वीं वाले खुशी से झूम उठेंगे। तो झूम उठना है बाद में, सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तब जाकर आप खुशी को समझेंगे कि आखिर वो खुशखबरी क्या है। तो खुशखबरी के लिए आपको कुछ दान दक्षिणा तो देना होगा, तो उसके लिए हम रुपए नहीं मांग रहे हैं, केवल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। तो क्या है वो दो नियम दोस्तों, दो नियम बोर्ड परीक्षा में लागू किया गया है, ठीक है। और साथ ही साथ यह जो है यूपी बोर्ड वाले के लिए है। ये क्या है, यूपी बोर्ड वाले के लिए। तो दोस्तों जितने भी यूपी बोर्ड के तैयारी कर रहे हैं 10वीं और 12वीं की, वो सभी तैयार हो जाएं और वीडियो को देखें लास्ट तक कि आखिर वो बदलाव क्या है। तो इसको देखना बहुत जरूरी है और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये जो बदलाव हुआ है ये आपको अच्छा लगा या नहीं लगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आपके सामने वीडियो है और पूरा समझकर कमेंट जरूर करिएगा।
पर है लखनऊ से हाई स्कूल बोर्ड परीक्षा के पैटर्न में बदलाव। 2023 में नए पैटर्न पर हाई स्कूल बोर्ड की परीक्षा होगी। परीक्षा में एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय होगा और ओएमआर सीट पर देना होगा जवाब। बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं।
यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 को लेकर बहुत बड़ी खबर आई है। जो छात्र 2023 में परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए परीक्षा में अहम बदलाव किए गए हैं। आपको बता दें 2022 में परीक्षा देने वाले कई ऐसे छात्र हैं जिनकी पढ़ाई सही से नहीं हो पाई थी और आपको बता दें परीक्षा में आउट ऑफ syllabus से भी पूछा गया था, जिसके कारण कई छात्रों ने परीक्षा छोड़ दी थी। वहीं आपको बता दें 2023 में परीक्षा देने वाले सभी छात्रों को राहत मिली है और 30 से 40% की कटौती की गई है, जिससे छात्रों को परीक्षा देने में कोई भी समस्या न हो। बीते दो सालों से परीक्षाएं लेट हो रही हैं और उम्मीद लगाई जा रही कि 2023 में परीक्षा फरवरी के महीने में आयोजित करवा ली जाएगी, जिसके कारण योगी सरकार ने सभी छात्रों को निर्देश जारी कर दिया है और इस बार परीक्षा में 30 से 40% की कटौती करने का भी आदेश जारी कर दिया है। वहीं लगातार पिछले दो सालों से छात्रों की पढ़ाई कोरोना के कारण बाधित हुई है, इसलिए योगी सरकार ने सभी छात्रों को समय से पहले syllabus पूरा करने का आदेश जारी कर दिया गया है और सभी छात्र अपना syllabus समय पर पूरा कर लें और बोर्ड परीक्षा फरवरी के महीने में आयोजित करवाई जाएगी। ऐसे में क्या syllabus कटौती को लेकर आप क्या चाहते हैं, इस वीडियो को कमेंट में हमें जरूर बताएं और परीक्षा क्या फरवरी में होनी चाहिए या नहीं, इस वीडियो को कमेंट में हमें अपनी राय जरूर दें। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।